So hey guys, it's Yash here again. Now you have 4 days left for your examination and the time is come to pertain your desirable things और आपको मेहनत बहुत करनी है, ठीक है। जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है उनके लिए चीज़ें बहुत बुरी होती जाएंगी, लेकिन आप लोग कुछ ना करिएगा, <clears throat> पेपर देने जाइएगा। और जिनका ये फर्स्ट अटैम्प्ट है उनको दिक्कत लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ये पहले आपका प्रोस्पेक्शन होना चाहिए था कि अगर आपने सब तैयार कर लिया है तो आपका फर्स्ट अटैम्प्ट पे ही निकल जाए, लेकिन कोई नहीं। Best of luck for your examination. But दो कुछ थोड़ी सी चीज़ें होती हैं जिसको मैं परटेन करना चाहता हूँ आपके लिए, तो मैं थोड़ी सी वीडियो बना के आपकी हेल्प करना चाहता हूँ। मैं आज आपको ये भी बताऊँगा कि जिनका पर्टेनेशन 16 टू 20 आवर्स है डेल करने का, पढ़ने का, वो भी 4 दिन में काफ़ी कुछ पढ़ सकते हैं, काफ़ी कुछ उनका निकल सकता है जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है। तो सबसे पहले गाइज़ <clears throat> एक तरीके का बहुत बहुत साथ मिला है मुझे आप लोगों का। I completed 93 subscribers today और मैं ये को विश्वास करता हूँ कि आज शाम तक ये हंड्रेड्स हो जाएगा और ये माइलस्टोन टच करने में मुझे 15 दिन लगे हैं। और केवल लेटर हेड थीसिस थी, कोई ऐसी चीज़ थी ही नहीं कि मेरा प्रमोशन हो सके या डैशबोर्ड पे लोग तारीफ़ कर सकें, लेकिन इसके बावजूद भी लोगों को हेल्पफुल कंटेंट लगा, इसीलिए लो-, लोगों ने सब्सक्राइब किया। और सब्सक्रिप्शन के नोटिफिकेशंस आते हैं तो पता चलता है कि कौन सा जान पहचान का कौन है, कौन सा नॉन जान पहचान का लोग है। तो मैंने यही देखा, जो अभी नॉन सब्सक्राइबर्स मेरी वीडियोस व्यू कर रहे थे, जो 66% थे, वो आप तो उसमें से 33% जो है वो मेरे सब्सक्राइबर बन चुके हैं। तो thank you so much guys for your supports and last lasting trust in me. So आगे हम लोग बढ़ते हैं। कल हमने वेलफेयर स्टेट की एक थ्योरीफिकेशंस को ले आया था, क्योंकि हमने कल क्या ख़त्म किया था, सिविल डिस्प्यूट ख़त्म किया था। सिविल डिस्प्यूट जो कि लॉ का पार्ट है और, और जो कि एक सोर्सेज ऑफ लॉ था, लॉ एंड लायबिलिटी के बाद जो हमने लॉ लिबर्टी के बाद हमने जो सिविल डिस्प्यूट पढ़ा था, अब वेलफेयर स्टेट आया। अच्छा, सिविल डिस्प्यूट्स हुआ कैसे? सबसे पहली बार जो ग्लोरियस रेवोल्यूशन हुआ था 1688 में, ये डेट डोमिनेट करती है। Next year previous year questions में ये डेट आई थी कि किस तारीख ग्लोरियस रेवोल्यूशंस का एक हिस्टोरिकल मेटलिज्म क्या है और किस इवेंट को किस समय हिस्टोरिकल रेवोल्यूशन हुआ था, तो 1688 में हुआ था ग्लोरियस रेवोल्यूशन का। यहाँ से वेलफेयर स्टेट की थ्योरी आई और वेलफेयर स्टेट की थ्योरी से ही आदमी को पता चला कि हम लोग डिस्प्यूट करके सरकार को गिरा सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे मेमोरेंडम हुआ था। हुआ क्या था, किंग्स जेम्स जो थे वो एक डेपोस्टिक, हाँ डेपोस्टिक रूलर थे। डेपोटिक रूलर का मतलब ये होता है निरंकुश शासक थे। तो वो डेपोटिज्म कर रहे थे पूरी तरीके से इंग्लैंड में। तो उनका क्या किया गया था, तो पार्लियामेंट भी उनसे ज़्यादा खुश नहीं थी। तो पार्लियामेंट ने क्या किया, किंग्स जेम्स को डिथ्रोन कर दिया। डिथ्रोन मतलब होता है कि कंप्राइजेशंस ऑफ थ्रोन, थ्रोन से हटा देना। और उनकी जगह उनकी बेटी जो क्वीन मैरी थी, उनके जो हस्बैंड थे जिनका नाम था किंग्स विलियम्स ऑफ ऑरेंज, उनको इंथ्रोन कर दिया गया था। इन दोनों लोगों को कहा गया था कि आप अपने पिता की जगह लीजिए और वहाँ पे आप इंथ्रोन हो जाइए। और क्योंकि इन्होंने अपने पिता का, क्वीन मैरी ने और उनके हस्बैंड जो थे किंग्स विलियम्स ऑफ ऑरेंज ने अपने ससुर का विरोध पूरी तरह से शुरू कर दिया गया था। तो इन्होंने बोला था कि आप लोग क्या करिएगा, आप लोग इनकी हिसाब से अपना इंथ्रोन कर लीजिए। तो पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी के साथ साथ क्या हुआ था, इनका इंथ्रोन यहाँ पे हो गया था। तो इसमें सबसे बेस्ट क्या हुआ कि जो रिप्लेसमेंट हुआ था of absolutist monarchy by constitution monarchy. Absolutist monarchy जो निरंकुश मोनार्की वहाँ पे चल रही थी, उसका प्रोविज़न हटा के अब कॉन्स्टिट्यूएंट मोनार्की आ गई थी। मतलब कि पार्लियामेंट का, वेलफेयर स्टेट का, लोगों के राइट्स का, लोगों के रूल्स का, लोगों के रेगुलेशंस का एक इंट्रोडक्शन हो गया था। बेसिकली होता क्या है कि इंग्लैंड में जो ये मोनार्की चलती है ये कभी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि मोनार्की उनका एक कस्टम है। कल मैंने आपको एक कस्टम पढ़ाया, उनकी रीति है। मैंने कल आपको एक बार डिथ्रॉन्स भी करवाया था, जेम्स से लेके विलियम्स तक, विलियम से लेके आज के ज़माने तक मैंने आपको एक एक चीज़ बताई थी कौन कौन से रॉयल घराने और रॉयल किंगडम होते हैं जो वहाँ पे मोनार्की में जगह लेते हैं। ठीक है, इस समय एलिजाबेथ का किंगडम चल रहा है, जो एलिजाबेथ शुरू हुई थी 1600 में हमारे यहाँ पे, जब फोर्ट यहाँ पे ब्रिटिश का जब एक ट्रेड के लिए जब ब्रिटिश में आया था और फारूक शियार ने क्या किया था, एक एग्रीमेंट कर दिया था जिससे पूरी तरीके से trade and accompanied British East India Company की हो गई थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ब्रिटिश क्राउन ने ही भेजा था, जो क्वीन एलिजाबेथ वन थी, और उसके बाद में ही क्राउन रूल ने अडॉप्ट कर लिया था जब 1857 में जब यहाँ पे रेवोल्यूशन हो गया था, जब रिवोल्ट ऑफ 1857 अपराइजेस हुए। ठीक है, आई थिंक <coughs> आपको समझ में आ गया होगा। अब सुप्रीमेसी ऑफ लॉ क्या होता है, एक टॉपिक होता है सुप्रीमेसी ऑफ लॉ। लॉ में सुप्रीमेसी मतलब होता है सर्वोच्चता, जो सबसे पीक पे होती है। जैसे हमारे यहाँ सुब-, जैसे हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट है, तो Supreme Court is the highest peak in the India for the jurisdiction and appellate applications. तो सुप्रीमेसी मतलब हो गया सर्वोच्च, मतलब कि greater than greatest to greater than the many greatest, तो इसे सुप्रीमेसी ऑफ लॉ कहते हैं। तो इसकी सर्वोच्चता क्या होती है, तो सबसे बड़ी चीज़ होती है रूल ऑफ लॉ। नियम क्या होंगे जिसके हिसाब से कानून को देखा जाएगा, लॉ को देखा जाएगा, वो होता है law of land should be properly notified so that citizens know their effect of laws. मतलब है लॉ ऑफ लैंड का मतलब ये नहीं कि ज़मीन का रूल ना, लॉ ऑफ लैंड का मतलब ये है कि जिस लैंड पे हमने बर्थ किया है, जिस लैंड पे हम पैदा हुए हैं, जिस लैंड पे हम बॉर्न हुए हैं, वहाँ का लॉ हमें अडॉप्ट करना है। जो लैंड से जुड़े हुए हैं, जब तक लैंड रहेगी तब तक ये लॉ रहेंगे, तब तक हमको ये समझना होगा। तो इसको प्रॉपरली नोटिफाई करना चाहिए लोगों के द्वारा, इसको हम लोग रूल ऑफ लॉ बोलते हैं। अब सेकंड इम्प्रोमेटिव्स क्या होता है रूल ऑफ लॉ का, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ का, कि law should be general inform so that It's applicable uniformly to all the citizen. मतलब ये है कि लॉ स्पेशल आदमी के लिए नहीं होते हैं, केवल केवल जनरल आदमी जो होते हैं उनके लिए भी होते हैं। बोला ना यूनिफॉर्मली एप्लीकेबल। जैसे हमारे इंडिया में फंडामेंटल राइट्स है, ये राइट सबके लिए है, अमीर गरीब सबके लिए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि कोई भी लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा रेस्ट्रोपेक्टिव इफेक्ट पे। रेस्ट्रोपेक्टिव मतलब क्या होता है कि जो प्रोड्यूस होते हैं पहले से, पास्ट में जो लॉ बना दिए गए हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वही लॉ चलते आएँगे, उसको हम लोग एडॉप्ट भी कर देंगे, उसको हम लोग हटा भी देंगे। बहुत से लॉ हुए जो हमारे अर्ली ब्रिटिश में बने, उसको हटा के, जैसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म हो गया, ये कुछ लॉ बने थे वहाँ पे, उसको हटा के, जैसे कि सबसे पहले अमेंडिंग एक्ट बना सत्रह सौ तिहत्तर का, तो उसमें जो जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और कुछ कुछ आए, उसको हटा के जो एक्ट बाद में आए उसमें उसका प्रोविज़न धीरे धीरे कम होता गया। तो इसी वजह से वो हिस्टोरिकल इवेंट्स पे नहीं होने चाहिए, जो पहले बने हैं वो कोई यूनिफॉर्म लॉ नहीं है कि मोबाइल नहीं है कि चार्ज नहीं, मतलब कि चेंज नहीं हो सकते हैं। सो गाइस ये सब समझ में आया। और फोर्थ पॉइंट है रूल ऑफ लॉ का कि power of governance supreme power होती है, जो हमारे इंडिया में हो रही है कि जो प्राइम मिनिस्टर है उसकी पावर जो होती है सुप्रीम होती है, प्राइम मिनिस्टर कुछ भी कर सकता है within the state, within the country, within the nation, ठीक है। तो जब supremacy of law, rule by law की बात आती है तो सबसे पहले जो चीफ एक्सपोनेंट हैं इसके, जिसे हमें याद भी रखना as a prospection of JNU entrance examination is A V Dicey. इनकी एज एप्लीकेशन था 1835 टू 1922। ये एक एमिनेंट ब्रिटिश जूरिस्ट थे, मतलब कि एक फेमस ब्रिटिश के जूरिस्ट थे, लॉयर थे। इनकी एक बुक आई थी introduction of the study of law of the constitution 1885। ये डेट, ये बुक, ये थिंकर, ये तीन चीज़ आप याद रखिएगा, पेपर ऐसे ही बनता है आपका, ठीक है गाइस, समझ गए होंगे आप लोग <clears throat> शायद। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे क्या होता है, डाइसी ने क्या बोला, डाइसी ने बोला कि बेसिकली जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है, तो जब ब्रिटिश पार्लियामेंट सिस्टम का नाम हम लोग लेते हैं तो इसमें दो पार्लियामेंट्री सिस्टम अपने आप जोड़ लिए जाते हैं, एक अमेरिकन एक इंडियन। इंडियन क्या है, इंडियन एक क्वाजी फेडरल है, थोड़े बहुत से हमारे स्पेसिफिकेशंस अमेरिका से लिए गए हैं, थोड़े बहुत हमारे इंग्लैंड से लिए गए हैं, ब्रिटिश पार्लियामेंट से लिए गए हैं। तो हमारा जो इंडियन पार्लियामेंट है वो भी बेस्ड है, जो ब्रिटिश का मॉडल है पार्लियामेंट का, सेम है वैसे ही, ठीक है। तो हमारा पार्लियामेंट और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा एलोकेशन, हमारे फंडामेंटल राइट्स, हमारा पूरा डेप्रिकेशंस क्या है, एक क्वाजी फेडरल है। कुछ पार्ट हमने यूएसए से लिया है, कुछ पार्ट हमने ब्रिटेन से लिया है। तो जब ब्रिटिश पार्लियामेंट सिस्टम की बात हो जाएगी तो आप यूएसए और इंडिया को डिवोट कर सकते हैं। तो डाइसी ने बोला कि जो ब्रिटिश इंडिया और अमेरिकन पार्लियामेंट सिस्टम होता है उसमें ऑर्डिनरी लॉ कोर्ट्स बनते हैं, हाई कोर्ट्स है, सुप्रीम कोर्ट्स है, प्रोविंशियल कोर्ट्स है, ठीक है, ट्रिब्यूनल्स हैं, ठीक है, जुरिस्डिक्शंस हैं, अपीलेट जुरिस्डिक्शंस हैं, सब कुछ है, सिविल क्राइम लॉ, इन सब के लिए क्या है, अलग अलग कोर्ट्स बने हुए हैं, ठीक है। लेकिन उन्होंने बोला कि फ्रांस में जो लीगल सिस्टम है वो सबसे बेस्ट लीगल सिस्टम है, और फ्रांस ने सबसे अच्छी तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को मेंटेन करके चला हुआ है। तो अगर एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को मेंटेन किया चल के बना तो इसका मतलब ये नहीं है कि क्रिमिनल लॉ सिविल लॉ में भी कोई उनका ऑर्डिनेंस नहीं, बिल्कुल नहीं। ऑर्डिनरी लॉ भी वहाँ पे है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही प्रिवॉक करता है। तो वहाँ पे क्या होता है कि जब कोई भी केस होता है, कोई भी कोर्ट केसेस होते हैं, कोई भी जनरल केसेस होते हैं, तो स्पेशलाइज्ड ब्रांच बैठाई जाती है जुडिशरी की, जो डिस्प्यूट्स को सॉल्व करती है दोनों के बीच में। तो ये क्वेश्चन कॉन्सेप्ट आ सकता है कि डाइसी के हिसाब से फ्रेंच का जो कॉन्स्टिट्यूशन था ये जो फ्रेंच ने मेंटेन किया था वो कैसे इवोक करता है, ठीक है, समझिएगा इस, ये आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी होगा। अब लास्ट जो इस चैप्टर का लॉ बचा है, लॉ आज ख़त्म हो जाएगा, ये लास्ट टॉपिक जो बचा है, बुक में कहा ना बहुत बड़ी चीज़ें लिखी हैं मैंने, आपको नटशेल में इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं जो केवल पढ़नी थी आपको। पंद्रह पेज की बुक, पचास पेज का एक टॉपिक नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ क्या होता है, जो रूल ऑफ लॉ होता है, जो रूल ऑफ लॉ मैंने आपको बताया, कहाँ बताया, जो मैंने यहाँ पर रूल ऑफ लॉ बताया, लॉ लैंड वाला, ये फंडामेंटल राइट्स वाला, और जो कोई भी लॉ बाहर से नहीं आएंगे, हिस्ट्री से ट्रेस नहीं होंगे, पावर ऑफ गवर्नेंस बताया, वही चीज़ क्या होती है, सेम चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ कहते हैं, ठीक है। बेसिकली ये यूएसए से लिया गया है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। तो इसमें क्या होता था, जो यूएसए का जो इनका कॉन्स्टिट्यूशन है, उनका जो फिफ्थ अमेंडमेंट था 1791 में आया था यूएस का, उसमें लिखा हुआ है no person shall be deprived of life liberty property without due process of law, कि जब तक ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ नहीं कहता है तब तक किसी भी आदमी को उनकी ज़िंदगी, उनकी लिबर्टी और उनकी प्रॉपर्टी से वंचित नहीं किया जा सकता है, मतलब कि उनसे वो छीना नहीं जा सकता, उनसे अधिकार से छीना नहीं जा सकता है। तो ये तीन लाइन जब आप देखोगे तो आपको अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 21 याद आएगा, जो हमारा फंडामेंटल राइट्स है। और क्योंकि फंडामेंटल राइट्स हमारा कहाँ से लिया गया है, फंडामेंटल राइट्स हमारा लिया गया है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से। सो गाइस I think आपको क्लियर हो गया होगा। अब वहाँ पे क्वेश्चंस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि एक बार एरिस्टोटल पढ़ा लीजिए, तो जिसने अपना प्रिपेयर कर लिया है उनका रिवीजन हो जाएगा और जिसने नहीं भी किया है उसको भी थोड़ा एडॉप्टेशन मिल जाएगा। सो गाइस मैंने बोला ना कि एरिस्टोटल, प्लेटो, मैकियावेली और लेनिन इस साल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जेएनयू के लिए, जो पेपर आपका 20 तारीख को है। तो एरिस्टोटल का बर्थ जो था 384 टू 322 बीसी, ठीक है, ये इनका बर्थ याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हम लोग अगर जनरल इंट्रोडक्शन में चलते हैं तो एरिस्टोटल क्या थे, एरिस्टोटल बॉर्न इन 384 बीसी, उनके फादर जो थे एक कोर्ट फिजिशियन थे और किंग ऑफ मार्सिडोन। जो किंग्स ऑफ मार्सिडोन थे वो अलेक्जेंडर थे, अलेक्जेंडर वन नहीं थे, वो अलेक्जेंडर थे, ठीक है गाइस। जो किंग ऑफ मार्सिडोन थे वो कौन थे, वो अलेक्जेंडर वन थे, ठीक है। तो किंग्स ऑफ मार्सिडोन अलेक्जेंडर थे, बेसिकली अलेक्जेंडर वन तो उनके बेटे हुए हैं, इसके बाद अलेक्जेंडर टू आए हैं, फिर अलेक्जेंडर थ्री जो हमारे जो आए हैं सिकंदर जिसे हम लोग कहते हैं द ग्रेट, वो अलेक्जेंडर थ्री था, वो एरिस्टोटल का स्टूडेंट था। तो होता क्या था कि इनके पापा जो है कोर्ट फिजिशियन थे, मतलब डॉक्टर ही थे। तो जो इनका ब्रॉटअप हुआ है, मतलब कि यहाँ पे जो ब्रॉटअप हुआ है, मतलब कि जो पालन पोषण हुआ है, वो ओडोर ऑफ मेडिसिन में हुआ है, उसकी सुगंध में हुआ है, उसकी खुशबू में हुआ है। तो कहने का मतलब ये है कि इनको master of science of politics क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो इनका एक फाउंडेशन पड़ा था, जो इनको इंकरेजमेंट और इनको जो अपॉर्चुनिटी मिली थी कि वो master of science of politics में डेवलप होता क्या था कि एरिस्टोटल से पहले जितनी भी ये पॉलिटिक्स होती थी, जितनी भी फिलोसफी होती थी, जितना वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट था, वो एक सिस्टम पर डिपेंड था, जिसे हम लोग कहते हैं परव्यू ऑफ फिलोसफी। वो केवल केवल परव्यू ऑफ फिलोसफी पे ही डीम था, डिपेंड था। बट जब एरिस्टोटल आए तो इन्होंने क्या किया, एरिस्टोटल ने इसको क्लासीफाइड कर दिया, इसे हम लोग साइंस की क्लासीफाइड से कर दिया। इन्होंने हिस्ट्री दिया, फिजिक्स दिया, केमिस्ट्री दिया, बायोलॉजी दिया, साइंसेस दिया बेसिकली, इसलिए साइंटिफिक आउटलुक इन्होंने बनाया। तो इन्होंने कहा ना कि he brought up in the odour of medicine which gives him an opportunity and encouragement to develop the scientific outlook. That why he has widely used biological and medical analogies in the discourses of ethics and politics. Ethics and politics में इन्होंने बायोलॉजिकल और मेडिकल एनालॉगीज को यूज़ किया। एनालॉगीज सब यूज़ करते हैं। अगर हम लोग एक ट्रेड याद करते हैं तो हम लोगों के पास एक चीज़ है स्पा। स्पा याद रखिएगा, सोक्रेट, प्लेटो, एरिस्टोटल। तो सोक्रेट और प्लेटो ने क्या किया, एनालॉगीज को यूज़ किया। सोक्रेट ने क्या किया, इन्होंने ज्योमेट्रिकल एनालॉगीज यूज़ की, क्योंकि सोक्रेट के टाइम पे यूलिड आए थे, जिन्हें हम लोग फादर ऑफ ज्योमेट्री कहते हैं। तो उस टाइम पे भी अर्ली एथेंस के वो भी थे, ग्रीक सिस्टम को जो फॉलो करते थे। और सेम उसी तरीके से क्या होता था, एरिस्ट-, अ, सोक्रेट ने भी एनालॉगी ज्योमेट्री में दी। प्लेटो की जो एनालॉगी थी वो टियोलॉजिकल मेथड पे थी, मतलब कि किसी चीज़ को अगर हमें जानना है तो हमें उसका नेचर जानना चाहिए। डिडक्टिव मेथड को अटेन किया था प्लेटो ने। एरिस्टोटल ने क्या किया, एरिस्टोटल ने बायोलॉजी और मेडिकल में साइंस कर दिया, तभी इसीलिए इनको master of science of politics बोलते हैं। अब बाद में क्या हुआ, इन्होंने अपना खुद का एक प्रिंसिपल डेवलप किया कि अब हम अपने गुरु के हिसाब से नहीं चलेंगे, अब हम अपने हिसाब से चलेंगे। तभी बोलते हैं ना वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट और जब वेस्टर्न फिलोसफी का आप लोग एक्सप्लिकेशंस करोगे तो हमेशा ये मिल्स की एक बात याद रखिएगा, I am the Peter who never followed his masters. ये बात किसने बोली थी? ये बात मिल्स ने बोली थी बेंथम के लिए कि मैं एक ऐसा आदमी हूँ, हम लोग ऐसे इंसान हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट वाले कि कोई अपने मास्टर्स को नहीं मानता है, उनका जन्म ही हुआ है कि अपने मास्टर को क्रिटिक कर सके, उनको गलत साबित कर सके। ठीक है, बेसिकली सबने यही किया। प्लेटो ने फिलहाल सोक्रेट का इतना ज़्यादा कंसिडरेशन नहीं किया है, वो सोक्रेट के साथ ही चल रहे थे, लेकिन एक एनालॉगीज़ में उन्होंने अलग चीज़ डेवलप की दी थी। लेकिन एरिस्टोटल ने प्लेटो को बहुत क्रिटिसाइज़ किया। तो उनके टीचर ही थे, तो 30 साल की उम्र में जब ये एथेंस गए प्लेटो के सामने पढ़ने, प्लेटो के साथ और प्लेटो के अंडर, तो प्लेटो इनको ब्रेन ऑफ प्लेटो एकेडमी बोलते थे क्योंकि ये दिमागी बहुत थे और Plato was deeply impressed by Aristotle. ठीक है, अब मास्टर वो पीटर वाला फॉलोएशन वाला अनफॉलो वाला सिस्टम आता है, लेकिन हमको एक चीज़ करना पड़ता है कि दोनों के काम इक्वल क्या थे। कोई कोई जब गुरु शिष्य है, अगर आइडियोलॉजीज नहीं मिलती, लेकिन कुछ थोड़ा बहुत तो काम इक्वल होते ही ना। दोनों लोगों ना एक प्रोस्पेक्शन था, Aristotle as well as Plato, that जो मेजर प्रॉब्लम इन दोनों के टाइम में चल रही थी, जब हम लोग अर्ली 384 टू 300 बीसी की बात करते हैं, तो वहाँ पे क्या हुआ था, वहाँ पे डिक्लेमेशंस हो गया था, ठीक है। तो वहाँ पे इन्होंने ये बोला कि जो मेजर प्रॉब्लम थी वो इंस्टेबिलिटी थी, स्टेट स्टेबल नहीं था, और मॉरल एनार्की जो हो रही थी वो स्टेट ऑफ अफेयर्स में रिस्पॉन्सिबल थी। मॉरल एनार्की का मतलब क्या होता है, जो हम लोगों की मॉरलिटी होती है, जो हमारे लॉज होते हैं, आइडियाज़ होते हैं, वो एक दूसरे के अपोजिट में रहते हैं। तो हमारी मॉरल एनार्की चल रही थी। और स्टेट ऑफ अफेयर्स की हम लोग बात करते हैं तो स्टेट ऑफ अफेयर्स मतलब होता है कि जो स्टेट में, कंट्री में चल रहा है, तो क्या एक रूलर जो होना चाहिए उसको हमेशा स्टेट ऑफ अफेयर्स को मेंटेन करते रहना चाहिए। यही बात प्लेटो ने बोली, यही बात अरिस्टोटल ने बोली, और उन्होंने बोला कि एक प्रॉपर एजुकेशन चाहिए होगी सिटीजन्स के लिए भी एज वेल एज रूलर्स के लिए भी। प्लेटो ने भी यही किया, प्लेटनिक थ्योरी ऑफ एजुकेशन दे दी, जो कि एक सब्सटेंटिव थी, हम कह सकते हैं आइडियल था, लेकिन इन्होंने बात तो की ना कि एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, भले ही वो रूलर हो, भले ही वो सिटीजन हो। समझ में आया? इतनी बात समझ में आ गई। दूसरी चीज़ क्या कि इन्होंने कहा स्लेवरी ले आई, प्लेटो ने भी लाई, अरिस्टोटल ने भी लाई। इन्होंने बोला कि जो बर्डन है मैनुअल लेबर का, उसको किसके ऊपर ले जाइए, लेबर का स्लेव के ऊपर ले जाइए। अब लेबर क्लास को अपने काम पे लगा दीजिए, क्योंकि वो मेहनती हैं, मटेरियल परस्यूड हैं, लेकिन जो स्लेव हैं, अब दास प्रथा शुरू कर दो, स्लेवरी शुरू कर दो। तो एरिस्टोटल चीफ एक्सपोनेंट थे स्लेवरी के, even he was feminist critic, दो वो बहुत बड़े वाले फेमिनिस्ट क्रिटिक थे, वो भाई औरतों से बहुत चिढ़ते थे एरिस्टोटल। अगर हम पूछते हैं कि पहले फेमिनिस्ट क्रिटिक कौन थे, तो वो एरिस्टोटल ही थे। एरिस्टोटल ने बोला था ना कि एलियन, स्लेव्स और वोमेन, इन तीनों की कोई जगह ही नहीं है सिटीजनशिप बनने की। इनका काम है वोमेन का घर पे बैठें, काम करें और वही सब कुछ करेंगी। इसका मतलब ये हो सकता है कि इनका कट गया था, <laughs> इनकी गर्लफ्रेंड ने शायद इनको धोखा दे दिया था, तो ये लड़कियों से बहुत चिढ़ते थे, ठुकरा के मेरा प्यार वाले थे एरिस्टोटल। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। प्लेटो ने भी बोला कि एक टेस्ट लेंगे हायर एजुकेशंस की कॉम्प्लिकेशंस के समय कि जो इंसान पास होता जाता है वो आगे बढ़ता जाएगा, जो फेल होता जाएगा उसको वहीं पे रोक के किसी को जो पहले स्टेज में फेल हो गया उसको स्लेब बना देंगे, जो दूसरे स्टेज में फेल हुआ उसको क्या करेंगे, उसको हम लोग मैकेनिक दे देंगे, लेबर बना देंगे, मटेरियल परस्यूट कर देंगे, और जो आखिरी में फेल हुआ उसको हम लोग गार्जियन क्लास में भेजेंगे, लेकिन वहाँ पे अगर फेल हुआ तो ऑक्सिलरी में भेज देंगे और कहेंगे कि जितनी भी रिस्ट्रिक्शन है, पावर परफेक्शन है, वहाँ की सिक्योरिटी के लिए काम करें। ये चीज़ बहुत अच्छी है। अगर ये चीज़ आपको मुझसे पढ़नी है तो आप मुझे पिंग कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। मैं आपको प्लेटो का प्लेटोनिक थ्योरी ऑफ एजुकेशन पूरी पढ़ा सकता हूँ। एज जीरो से लेके एज फिफ्टी तक, जब तक वो फिलोसफर किंग नहीं बन जाता तब तक मैं पूरा पढ़ाऊँगा। आप मुझे केवल मैसेज करिएगा। तो गाइज व्यूज़, सब्सक्राइब और शेयर इस वीडियो पे ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि मैं देखता हूँ, मैं जो बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ जिसमें मैं एक एक चीज़ समझाता हूँ, उसमें ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते, ठीक है। तो गाइज़ ये गलत बात है। आप 93 सब्सक्राइबर्स मेरे करवा दिए हो, आप लोग 93 बन गए हो, और मैं देख रहा हूँ कि और स्कर्ट्स आ रहे हैं, क्योंकि मुझे नाम वाम सब पता चल जाता है जब मेरे पास नोटिफिकेशन आती है कि ये आपको सब्सक्राइब किए हैं। सो गाइज़ हेल्प कर रहे हो, सपोर्ट कर रहे हो, लेकिन थोड़ा और सपोर्ट करिए कि जो लोग 19 तारीख तक भी नहीं सही से बैठे हैं, जिनकी आँखें नहीं खुली, वो थोड़ा सत्रह अट्ठारह कल तक खुल जाए, तो बीस को वो कुछ तो दे दे, सिलेक्शन नहीं होगा तो पिछले साल के लिए कॉन्फिडेंस तो हो जाए, दिल्ली यूनिवर्सिटी तो उन्हें मिल जाए, ज़िंदगी ना बर्बाद हो, एक साल ना बर्बाद हो गाइस। सो हमने एक चीज़ देखा कि जो प्लेटो की फ़िलासफ़ी थी वो स्पेक्टिव मेथड पे थी। मैंने बोला ना कि एक सोच थी, केवल कल्पना करते थे, इमेजिन करते थे प्लेटो, वो कभी रियल नहीं हो पाई। एरिस्टोटल की थी साइंटिफिक मेथड पे। पिछली बार ये क्वेश्चन आया था कि एरिस्टोटल की फिलॉसफी किस पे नहीं थी, तो उसमें साइंटिफिक मेथड भी ऑप्शन था, उसमें मेट्रोलॉजी भी था, उसमें हिस्टोरिकल भी था, ठीक है, उसमें कंसेप्रेट नहीं था कि एरिस्टोटल <clears throat> थिंकिंग नहीं करते थे, सोचते नहीं थे, इमेजिन नहीं करते थे। इसीलिए उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशन का क्लासिफिकेशन किया, जब एरिस्टोक्रेसी आई, ऑलिगार्की आई, rule by law, rule by many आया, कॉन्स्टिट्यूशन आया, तो वो फिर बाद में नीचे उसका परवर्टेड फॉर्म आया, नॉर्मल फॉर्म आया। मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, बहुत मज़ा आएगा, बहुत अच्छा टॉपिक है ये। तो जो प्लेटो के डिसिप्लिन थे Aristotle, inquiries in other areas, his argument that proof and evidence for deductive logic and mathematics should not apply to the study state of nature and that same discipline should not be treated as a model for moral and political inquiries. इसका मतलब ये हुआ कि जो उनकी आगे जो इंक्वायरीज होगी, बेसिकली स्टडी जो होगा स्टेट का, नेचर पढ़ना है कि स्टेट कैसा होता है, या उनको डिसिप्लिन देना है मॉरल और पॉलिटिकल इंक्वायरीज में, जिससे वो एथिक्स एंड पॉलिटिक्स को यूज़ कर सकते हैं। उसमें इन्होंने ये बोला कि जब ये प्रैक्टिस करेंगे तब इनको दो चीज़ से नफरत है, डिडक्टिव लॉजिक से और मैथमेटिकल प्रूफ से। मैथमेटिकल सुकरेट दे गए थे, थोड़ा थोड़ा प्लेटो फॉलो किए, लेकिन ये इससे नफरत करते थे। ये केवल साइंस की बात करते थे लेकिन मैथमेटिक्स की बात एकदम नहीं करते थे, इनको नफरत से थी, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, डिटेक्टिव लॉजिक मैंने कल आपको बताया है कि डिटेक्टिव लॉजिक ऐसी चीज़ होती है जिसमें क्या होता है कि drawing conclusion from general to particular, जो इंक्वायरर होता है must grasp general rule first and then proceed to observe particular rule for the verification of the falsification of that rule. अगर कोई भी नियम बना है तो अब डिडक्टिव लॉजिक वालों को केवल उसको अपोज करना है, उसको फॉल्सिफिकेशन सिद्ध कर देना है। तो वो जो आदमी बंदा आता है उसको गलत साबित करने के लिए पहले वो जनरल रूल पे देखता है कि आम रूल बना क्या था और बेसिकली उसको प्रैक्टिस में क्या है और पार्टिकुलर रूल अब बन गया है तो वो कैसे हो रहा है, अब उसको हम फॉल्स प्रूफ कर देंगे। इस चीज़ से एरिस्टोटल को नफरत थी। तो गाइस अभी एरिस्टोटल बचा हुआ है, पॉलिटिक्स एंड मास्टर साइंस अभी बता दूंगा आपको। इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है कि प्लेटो ने क्या किया था, सारी थेसिस को क्या की थी, सेपरेट कर ली थी और एक ही थेसिस दे दी थी जिसका नाम था रिपब्लिक, जो उनकी बुक थी जिसमें उन्होंने जस्टिस की बात की थी। Plato combined the knowledge of ethics, philosophy, education, justice, sociology, psychology in his single work that is Republic. और रिपब्लिक से उन्होंने एक नया प्रिंसिपल ले आया जिसको वो बोलते थे जस्टिस। ठीक है गाइस, समझ में आया मैं कहना क्या चाह रहा हूँ? उनको बोलते थे जस्टिस। ये देखिए, अब अब लेकिन अरिस्टोटल को politics as a master science और इनको मास्टर्स क्यों कहते हैं पॉलिटिक्स का, क्योंकि अरिस्टोटल ने क्या किया, डिस्टिंक्शन ड्रॉन किया किसमें किसमें, in every treatise and wrote separate thesis on them. इन्होंने हर एक ट्रीटीज़ को डिवाइड कर लिया, ठीक है, और उन पे एक सेपरेट थेसिस दी, जैसे बायोलॉजी हो गई, फिजिक्स हो गया, मेट्रोलॉजी हो गई, लॉजिक हो गया, एथिक्स हो गया, पॉलिटिक्स हो गया, रिहोट्रिक हो गया एंड पोएटिक हो गया। तो branches of knowledge and classification of knowledge में इन्होंने पर्टेन किया। ठीक है, मैंने बताया ना कि इनसे इनको साइंस ऑफ, तो इनको science of master of political science कहते हैं। तो इससे पहले परव्यू ऑफ फिलोसफी पे डिपेंड था। इन्होंने फाउंडेशन ऑफ साइंस को केवल लेड ही नहीं किया, बना ही नहीं, बल्कि एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन दिया जो उनका डेवलपमेंट था, जो उनकी किताब थी पॉलिटिक्स पे, रिहोट्रिक पे, पोएटिक्स पे एंड एथिक्स पे। मैं आपको आगे बताता रहूँगा, कंटिन्यू करता रहूँगा। वीडियो की लेंथ ज़्यादा नहीं होनी चाहिए क्योंकि क्वालिफिकेशन में दिक्कत हो जाती है, क्वालिटी दिक्कत हो जाती है, आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़्यादा करोगे नहीं, दिक्कत तो होगी ही। अब ये देखना चाहता हूँ कि जिनको रिवीजन करना है या जिनको कम टाइम में अच्छे से तैयार करना है वो क्या कर लेंगे। 16, 17, 18, 19, 4 दिन का समय है आपके पास। 19 को आप ज़्यादा नहीं पढ़ पाओगे क्योंकि अगर 19 में रात भर आप जगे तो सुबह पेपर आपका ख़राब होना ही होना है, जो आता है वो भी नहीं कर पाओगे, दिमाग चलेगा ही नहीं। सो गाइस 16 को WPT कर लीजिएगा आज यूजीसी के साथ साथ। बेसिकली थिंकर थ्योरीज और उनके स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं पहले बता दिया हूँ आपको, आगे वीडियो बनाऊंगा, अगर आप लोग इंटरेस्ट लोगे कमेंट करोगे तब, नहीं देखोगे तो कोई मेरा ऑब्लिगेशन होता ही नहीं कि मैं आपकी हस्तक्षेप करूँ, आप इतने खुद दिमागी हो, खुद कर लोगे। तो गाइस अगर <clears throat> आप लोग मुझे अर्ग करोगे, रिक्वेस्ट नहीं करो, रिक्वेस्ट करो बिना ऑर्डर ही कर दो तब भी मैं बना दूंगा। 17 को आपको पॉलिटिकल थ्योरी पढ़नी, यूजीसी से मैंने आपको एक चैप्टर पढ़ा दिया है और मैं कोशिश करूंगा अगर आज रेफिकेशन ज़्यादा आएगा तो मैं तीनों चारों चैप्टर जो पावर से रिलेटेड हैं, जिससे पिछली बार 5 क्वेश्चन एक पावर से आया था, इस बार एक टॉपिक उसी से उठाएंगे और 5 क्वेश्चन पूछेंगे, मैं आपको वीडियो बना दूंगा। उसमें आपको थिंकर थ्योरी स्टेटमेंट सब पढ़ना है। इंडियन पॉलिटी में फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी और special provision to some states, parliament, इन चार चैप्टर पूरा पढ़ के उनका नोट्स एंड रेफरेंस पढ़ लीजिएगा बस। और जितने चैप्टर होंगे छोटे छोटे अमेंडमेंट और बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़े थोड़े केसेस पढ़ लीजिएगा, अमेंडमेंट्स पढ़ लीजिएगा, बस आपका ख़त्म हो जाएगा। स्टेट एंड पॉलिटिक्स में पिछली बार सेकुलरिज्म आया था जो कि एक आइडियोलॉजिकल कंसेंट है, सोशल जस्टिस आया था, दो चैप्टर आए थे, चार चार ऑप्शन वाले क्वेश्चन सही थे, बहुत टफ क्वेश्चन बना था। इससे आप दो रिलेट कर सकते हो, या तो आप रिप्रेजेंटेशन पढ़िए और आप एक नेशनलिज्म पढ़िए, इससे आपका पूरी तरीके से हो जाएगा, निकल जाएगा।
आज आपको पढ़ना क्या है, Marxist, liberal tradition, conservatism, utilitarian, enlightenment और आइडियलिस्ट ट्रेडिशन। ये आपका सोलह से सत्रह घंटे लगाएगा। मैं।